पंजाबी सिंगर और लिरिक्स जानी का हुआ भ्यानक एक्सिडेंट मशूर पंजाबी गायक जानी का तिवास मुहाली में भ्यानक हाथसे का शिकार हो गए जानी सहित कार में दो लोग सवार थे कार की रखतार तेज थी हाथसा इतना ब्यानक हुआ कि कारपल्टिया खाते उलट गए इस दोरान गाड़ी की एरबैक खुल गए जिस कारण जानी नुकसान से बच रहे इस गटना के बाद गायक जानी ने सोशल मीडिया पर जानकारी देते हुए बताया कि हाथसे के दोरान हम सब कार में मौझूद थे और परमात्मा की क्रिपा से हम सब खीक है उन्होंने कहा कि इस मामले में अधिकारी तैय दिल से काम कर रहे हैं और हमें अस्पताल से चुट्टी भी मिल गई है गायक जाने ने परमात्मा का शुक्रिया अदा करते कहा कि वाहे गुरू ने रख ली वाहे गुरू दा शुक्रिया पीछे से काने मारी तकर जांकारी के मुताबिक मोहाली के सेक्टर 88 में जानी और उनके दोस्त फॉर्चूनर से जा रहे थे उनके पीछे से एक कार आ रही थी जिसने उनको टक कर मार दी इसके बाद जानी की कार आनेंतरित को कर पलड गए हाथसे की वक जानी पीछे वाली सीट पर अपने दोस्तों के साथ बैठे थे जबकि ड्राइवर गाड़ी चला रहा था हाथसे मैं उनको कई जगा पर चोट लगी ऐसे मैं सिंगर को तुरंत अस्पताल भी भरती करवाया गया कहां कहां लगी चोट खबर है कि जानी की गर्दन और पीट पर चोट लगी लेकिन उनकी हालत गंबी नहीं है उनके साथ मौझूद दो अन्य लोग भी घायल हो गए वहीं दूसरी और पिछली कार का ड्राइवर पूरी तरह से सुरक्षित रहा मामले में ऐसे चोट सुहाना गुर्जी सिंग ने बताया गी हाथसा मंगलवार शम 6 भजे को करीब हुआ जानी अपनी कार से सेक्टर 91 जा रहे थे जहां सेक्टर 88 की लाइट पॉइंट पर कार ने उनको टक्कर माती पुलिस मामला दर्च कर जांच कर रहे हैं वक्त पर खुले थे ऐरबैक कहीं चश्म दीद के मुताबिक हाथसे के वक्त कार की रफ्तार काफी जादा थी इस वज़े से टक्कर के बाद उसने तीन बार पल्टी मारी राहत की बात ये रही कि गाड़ी की एरबैक वक्त पर खुल गए जिस वज़े से तीनों को जादा चोट नहीं है वही मौजूद लोगों ने उनको कार से बहार निकाला और पर अस्पताल पहुचाया घटना के बाद उनको बहुत से फैंस अस्पताल के बाहर पहुचे साथ ही सभी उनके स्वास्त के दुआ मांग रहे हैं पिलहाल के लिए बस इतना ही अन्य सभी बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं नियूस साइट